समस्कार दोस्तों, आप सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं बेबी जम सूट के फूर्थ पार्ट को लेके हाजर हूँ हमने ये कंधे जोड लिये हैं, दोनों तरफ के कंधे हमारे जोड चुके हैं और अब हमें हुडी बनाना है इस समय दोनों फ्रंट साइड में 18-18 फंदे हैं 18-18 स्टीचेज और बैक साइड में 21 स्टीचेज है यानि हमारे सलाई में 57 स्टीचेज हैं और ये हमारा दागा इस साइड में है तो हम इस साइड से बुनना शुरू कर रहा है तो हमें सभी फंदे उल्टे बनाने हैं पहला फंदा ऐसे नीट वाइस डालेंगे उन अपनी और करेंगे और सभी फंदे उल्टे बना लेंगे अब चुकि यहां पे गैप है तो यहां से हम फंदे उठा लेंगे यहां पे हम दो फंदे उठा लेते हैं और फिर बैक साइड के फंदे भी इसी सलाई पे बुन लेंगे दूसरे साइड से भी गैप में से हम फंदे निकाल लेंगे और दूसरे फ्रंट को भी हम इसी में अटैज कर लेंगे अब सारे फंदे एक ही सलाई पे आ गया हैं अब हम काउंट करेंगे 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58 और 60 60 फंदे अब हमारे सलाई पे हैं और अब हम इनको चार भागों में विभाजित करेंगे अब पहले फंदे को ऐसे नीटवाइस डालेंगे उन अपनी और करेंगे और 6 फंदा उल्टा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे ये बाडर के 6 फंदे यानि 7 फंदे बुने जा चुके हैं और 10 फंदा हम और बुनेंगे दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, और 10 अब ये टोटल 17 फंदे हो गया है तो यदि आपके पास मारकर हो तो आप मारकर लगा लेजे मैं यहाँ पर ऐसे उन लगा लेती हूँ फिर हम 13 फंदे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा और फिर यहाँ पर एक और मारकर लगा लेंगे नेक्स्ट तेरा फंदे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा और यहाँ पर तीसरा मारकर लगा लेंगे और लास्ट में आपके सत्रा फंदे बचेंगे तीन, छे, नो, बारा, पंदरा और दो, सत्रा तो इनको हम बुल लेंगे और लास्ट के साथ फंदे यह बॉडर हैं तो इन्हें बॉडर की तरह बुनेंगे तो हमने साथ फंदो को चार हिसे मबाटा है एक, दो, तीन, और चार तीन मारकर लगा है जिसे चार हिसे में फंदे बच गया है साइड साइड में सत्रा सत्रा फंदे हैं, सेवन्टीन स्टीचेज हैं और बीच में थोटेन अब wrong side से सभी फंदे उल्टे बना लेंगे मारकर के पास जब हम पहुचेंगे तो मारकर को दाइने हाथ की सलाई में कर लेंगे और फिर बुनना शुरू कर देंगे अब ये मारकर आया है तो इसको हम इस सलाई पे कर देंगे और फिर नार्मली बुनना शुरू करतेंगे तो उल्टी साइट से हम सभी फंदे उल्टा बुन लेंगे अब हम सीधी तरफ में हैं तो साथ फंदे हम बाडर के बुन लेंगे और आठ फंदे सीधे फंदों में से आठ फंदे बुन लेंगे सत्रावे के बाद हमने मारकर लगाया था यानि कि हम मारकर से दो फंदे पहले हैं तो इस फंदे में हमें दो फंदा बनाना है तो दो फंदे बनाने की कई विदिया है या तो हम एक सीधा बुने और इसी में बैक साइट से एक और सीधा या फिर ऐसे इसी फंदे में एक लाइन नीचे हमने इस देखिए ये सीधा बुना और फिर इसी फंदे में एक लाइन नीचे ऐसे आके और एक और सीधा फंदा बना अब यहाँ पे दो फंदे हो गया है या फिर उन अपनी और करेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे अब इस जाली को जब बाएं मतलब उल्टी तरफ से आएंगे तो इसे ऐसे घुमा के और उल्टा बुन लेंगे तो इस तरह से भी एक फंदा बढ़ गया कहने का मतलब है कि हमें किसे भी विदी से यहाँ पे एक फंदा बढ़ाना होगा हम क्या करेंगे इस फंदे को सीधा बुन लेंगे फिर इसी फंदे में एक लाइन नीचे आके और एक और फंदा बना लेंगे देखिए दो फंदा बन गया अब अगले फंदे को हम बुन ले करेंगे मार कर को दाहिनी सलाइं में कर लेंगे अगला फंदा हम सीधा भून लेंगे और फिर आगर बुंदिः में एक का दो बनाना है एक नेशे से बनागे और फिर एक उस फंदे यहां पर देखिए दो फंदा बन जा फिर हम आगे बुनते हुए आएंगे इस मारकर को हम यूँ ही दूसरे सलाई में कर लेंगे आगे के फंदे बुनना शुरू कर देंगे अब हम सीधा बुनते हुए यह हम अपने तीसरे मारकर के पास आ गए हैं तो दो फंदा पहले अब इस फंदे में हमें एक से दो करना है तो पहले एक सलाई नीचे एक फंदा बुन लेजे फिर इस फंदे में एक फंदा बुन लेजे यह एक का दो हो गया अगला फंदा हम सीधा बनेंगे मारकर को दूसरी और कर लेंगे फिर अगला फंदा सीधा नेक्स्ट फंदे में हमें दो फंदा बनाना है एक बार नीचे ऐसे स्लाई डाल के सीधा बन लिया फिर एक उसी फंदे में देखिए एक नीचे डालके सीधा बना है, दूसरा उसी फंदे में, अब शेस फंदे सीधे बुन लेंगे, और लास्ट के साथ फंदे, चुकि बॉडर है तो उन्हें हम उल्टा बना लेंगे, तो इस फंदे में, इस लाइन में हमने चार फंदा बढ़ाया, एक इस मार करके, एक फंद पहले और मार करके दो फंदा बाद, दूसरे वाले फंदे में, इधर हमने एक से दो दो कर दे, यानि यहां पर हमने दो फंदा बढ़ाया, इस फंदे को, इस मार करके हमने यूँ ही जाने दिया है, यहां पर हमने कुछ ने किया, फिर यहां पर इस मार करके दोनों साइड म में एक एक फंद आ बढ़ाया तो दो ये और दो ये चार फंदे इस ऐसे बढ़ गया है और सेस फंदे जैसे है वैसे हम भूल लेंगे अब हमें बटन पस बटन हूल अब नहीं बनाना है और रांग साइट से हमे त लोज पर सब फंदे उल्टे बनाते हुए दूसरी साइड में हम आ जाएंगे अब हम फिर सीधी तरफ से आ गए तो साथ फंदा हम बार्डर का बुन लेंगे और एक फंदा इधर पिछली बार हमने बढ़ाया था तो यह तोटल अब 17 से एक बढ़के 18 हो गए तो 18 फंदे हम बुन लेंगे देखे यहाँ पे हमने फंदा बढ़ाया था 18 फंदे बुन लेंगे मारकर को दूसरी और करेंगे और फिर हम बुनते हुए तीसरे यह बीच के मारकर के पास पहुँचेंगे बीच के मारकर से एक फंदा पहले तो यह अब इस लाइन में हमें अब बीच वाले मारकर के दूनों साइड में हमें फंदे बढ़ाने होंगे तो यह मार करके दो फंदा पहले है तो इस फंदे में हम एक से दो करेंगे पहले नीचे ऐसे बनाईए चाहें पहले ऊपर बनाईए और फिर आगे नीचे चाहें जैसे भी आपको बढ़ाना हो आप एक फंदा बढ़ा लेजे तो ये मैंने एक से दो कर लिया अगला फंदा मैं सीधा मारकर को दूसरी और किया अगला फंदा सीधा अब नेक्स्ट फंदे में हमें दो करना है सीधा बना फिर इसी में एक लाइन नीचे आगे एक और सी तार तो पिछली लाइन में, पिछले सीधे में हमने दोनों साइड में फंदे बढ़ाया थे और इस लाइन में हमने बीच में फंदे बढ़ाया दो फंदा बढ़ाया पिछली लाइन में चार फंदा बढ़ा था और इस लाइन में, सीधी लाइन में दो फंदा तो friends ये portion जो है वो गले का portion है हमारा सिर्ज होता है ये ऐसे curved होता है तो अगर ये गला मान लिया जाए तो ये ऐसे curved होता है तो हमें यहाँ पे फंदे बढ़ाने होते हैं इसलिए हम यहाँ पे फंदे बढ़ा रहे हैं तो हर सीधी line में एक बार यहाँ फंदा बढ़ेगा पिछली line में हमने यहाँ बढ़ाया था इस line में हम यहाँ बढ़ा रहे हैं फिर जब next सीधा बनाएंगे तो हम दोनों तरफ यहाँ बढ़ाएंगे और उसकी अगले सीधे में यहाँ यानि alternate हम फंदे बढ़ाएंगे एक बार इन दोनों साइड में एक बार यहाँ पर जब यहाँ बढ़ाएंगे तब इन दोनों जगह पर नहीं बढ़ाएंगे और जब इन दोनों जगह पर बढ़ाएंगे तब यहाँ नहीं बढ़ाएंगे इस तरह चार line में हम 6 फंदे बढ़ाएंगे इस तरह बढ़ाते हुए हम 10 cm तक बुनाई करेंगे देखिए फ्रेंड्स एक बार दूनु साइड में जू मारकर लगाय था तो दूनु साइड वाले मारकर के दूनु तरफ दू दूफंदे बढ़ाते हुए और अगली सीधी लाइन में सेंटर वाले मारकर के दुन तरफ दू फंदा बढ़ाते हुए 10 सेंटीमेटर मैंने कम्प्लीट कर लिया है देखिए ऐसे फंदे बढ़ने से यह से तीरचा आया है इस समय एक सो बारा फंदे हो गए उसके बाद 112 फंदो को हमने 10 सेंटीमेटर तक सीधा सीधा बनाया ना एक भी फंदा बढ़ाया ना एक भी फंदा कटाया 10 सेंटीमेटर के बाद हम मारकर हटा देंगे और अब हमें यहाँ पे एक भी फंदे बढ़ाने नहीं है जो फंदे बढ़ गए हैं यानि 112 फंदे अब उन्हीं को लेकर 10 cm और हमें पुढ़ना है तो अब इसकी लंबाई ये 20 cm हो गई है और अब हम इसको क्लोज करेंगे तो फ्रेंड्स अब नेक्स पार्ट में हम इसको क्लोज करेंगे और इसमें आस्तिन लगाके इसकी सिलाई कर देंगे तो फिर नेक्स पार्ट में मिलते हैं थैंक्स फार वाचिंग